देश के सामने कुछ तक्थियों को रखना जरूरी है। लगभग साड़े 23 लाख बच्चों ने नीट की परिक्षा में आवेदन दिया था और बैठे थी। 23.5 लाख students took part in the NEET examination of 2024. ये examination पांसो एकट्र सिटीज में चार हजार साथ सो पचास सेंटर पे हुआ था। This examination was conducted in about 571 cities at 4750 centers. खुद सरकार की और से CBI inquiry दे दी गई थी। CBI को और से आरंभिक अपने investigation में बताया गया कि हजारी बाग और पठना और एकाथ जगह और मिलाकरदर के 155 candidates के बारे में शिकायत आई है। और 155 उमिद्वारों का Candidature cancel कर दिया गया है। और जो इन सभी 155 candidates के मार्क्स की तुलना की गई तो सिर्फ एक को 570 मार्क्स आया था रिस्पेक्टबल मार्क है। सुप्रिम कोट ने 22, 23 और 24 के examination के सारे results को examine भी किया और यह पाया कि कोई इसमें anomaly extraordinary नहीं पाई गई है। जो पहले के results होते थे उसी के अनुसर यह भी result थे। तो सुप्रिम कोट ने कहा कि अब कोई आवशकता नहीं है दुबारा परिक्षा कराने की तो कि इसके कारण बहुत chaos होगा। बच्चों का session डरबढ़ होगा। जिन्होंने इमानदारी से परिक्षा दी है। उनका भविश्य अंदकार में जाएगा। जो SC, ST, OBC के reservation के बच्चे हैं उनको परिशानी होगी। इसके कोट ने कहा कि हम इस पूरे परिक्षा को cancel नहीं करेंगे। और उन्होंने सरकार की बात को मान लिया और कहा कि आप counseling करिये। I repeat, the Supreme Court found no material irregularity to order the cancellation of the entire examination. 23.5 lakh students were there, nearly 571 cities and 4750 centers. तो ये तो बहुत बड़ी बात हुई है ना? अब हम कुछ बड़ा solve हना चाहते हैं। इस पूरे मामले में CBI inquiry किसने order की भारत सरकार ने की है। इमांदारी से जाच हो रही है, किसके प्रयास से हो रही है? बारत सरकार के प्रयास से हो रही है और CBI इमांदारी से जाच कर रही है। लोग पकड़े जा रहे हैं। 155 उमिद्वार जिनके बारे में शिकायत आई, उनकी उमिद्वारी कैंसिल कर दी गई है। और उनको दुबारा परिक्षा में नहीं बैठने दिया जाएगा, इसकी भी तियारी चल रही है। तो इतनी इमांदारी से जब काम हुआ है, तो राहुल गांधी यह क्या चिल ला रहे थे। जो बार बार फ्रॉड और क्या-क्या शब्दों का प्रयोग कर रहे थे। तो क्या भारत के परिक्षा की sanctity को आप भारत नहीं दुनिया में बदलाम करना चाहते हैं। तो भारत की examination system अपने बच्चों के लिए ठीक से परिक्षा नहीं करा सकती है। कॉंग्रेस के रीजीम में कितनी बार paper leak हुआ। कभी इस तरह की करवाई हुई थी क्या। अखिली शादों के समय में कितनी बड़ी संख्या में paper leak यूपी में हुआ था। अब तो यूपी में gangster act भी लगाने की बात हो रही है। और यह जानना बहुत जरूरी है कि भारत सरकार के ही प्रयास से पेपर leak के खिलाफ एक बड़ा कानून बना है या नहीं बना है। जिस के अंतरद करवाई हो रही है। और आगे भी करवाई होगी। तो कि राहुल गांधी माफी मांगेंगे। आगे। In the wake of the conclusive finding of the Supreme Court, there is no material irregularity warranting a cancellation of the examination. It is confined to only two centres in Patna and one outside. Patna means Hazari Baayan, Patna. Will you apologize? राहुल गांधी देश के बच्चों को भारत की साख को क्यों बदनाम करते हैं? बार बार? हुम बर करते नहीं, चीजों को समझने की कोशिश करते नहीं, किसी ने चिट दे दिया और लगते हैं भारत की छवी को खराब करने, यह ठीक नहीं है। पार्टी की ओर से हम बहुत भरसना करते हैं रिपक्ष के रवएए की, और विशेश उते राहुल गांधी के रवएए की, कि जिस पकार से उन्होंने पिछले एक डिर्ड महिने में देश में परिक्षा के खिलाफ अविश्वास का माहौल बनाया। वो राजनीती करें लेकिन देश को कमजोर न करें। और इस तरह के गैर जिम्यदारना वक्तवे देकर राहुल गादी ने सदन के अंदर और सदन के बाहर नहीं भारत की छवी खराब की, बलकि भारत की परिक्षा व्यवस्था के खिलाफ अविश्वास बनने का काम किया जो बहुत ही गलत है। मैं बहुत इनकी बर्षना करता हूँ और ये बहुत संतोष की बात है कि अब सुप्रिम कोट ने इस पर मोहर लगा दी है और कांसलिंग शुरू होगी और बच्चों का भविश्टी कोगा है।